IPL में हुआ अर्वों का घोटाला, NBCCI समेट इंदि घजों पर ठोका करोडों का जुर्माना प्रवर्तन निदेशालई, E.D. निय गुरुवार को भारतिय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड, BCCI उसके पूर्व अध्यक्षेन श्री निवासन और IPL के पूर्व कमिशनर ललित मोदी और पर विदेशी विनिमय प्रबंधन अधिनियम, फेमा के तहट 243 करोड रुपे के लें देन मामले में जुर्माना लगाया है गवर तलब है कि साल 2009 में दक्षिन अफ्रीका में हुए इंडियन प्रीमियर लीग, IPL, के दूसरे सीजन के दोरान रुपे के लें इन देन के मामले में BCCI पर 82.66 करोड रुपे का जुर्माना लगाया गया है जबकि IPL के पूर्व कमिश्नर ललित मोदी पर 10.65 करोड रुपे का जुर्माना लगाया गया है इसके अलावा पूर्व BCCI अध्यक्षेन श्रीनिवासन पर 11.53 करोड रुपे का जुर्माना लगाया गया है बतादें की इडिने BCCI ललित मोदी एन श्री निवासन के खिलाफ इस फेमा मामले में 120 करोड रुपए से ज्यादा का जुर्माना अदा करने का आदेश जारी किया है